हाय फ्रेंड्स और बात करेंगे चैम्पियनशिप का मैच जो कि है मिलवॉल और प्रेस्टन नॉर्थ एंड के बीच में। देखिए चैम्पियनशिप एक लीग डाउन होती है प्रीमियर लीग से और यह ये भी बहुत कंपेरेटिव होती है क्योंकि हमेशा तीन अच्छी टीम्स प्रीमियर लीग के लिए क्वालिफाई करती हैं। तो इस मैच के भी काफ़ी मायने हैं और ये जो दो टीम्स जिनके बीच में मैच है वो इस समय मिड टेबल टीम्स है क्योंकि मिलवॉल इस समय फिफ्टीन पोजीशन पर है, सत्ताईस मैचेस में छत्तीस पॉइंट्स है और प्रेस्टन नॉर्थ एंड उनसे दो पॉइंट्स ऊपर, दो पोजीशन ऊपर आता है थर्टीन पोजीशन पर 28 मैच के साथ सैंतीस पॉइंट पर है। लेकिन एक बात आपको जाननी पड़ेगी कि प्रेस्टन के पास एक मैच उन्होंने एक्स्ट्रा खेला, इस वजह से वो एक पॉइंट एक्स्ट्रा है। तो अगर ये मिलवॉल ये मैच जीते हैं तो प्रेस्टन से ऊपर जा सकते हैं। देखिए, दोनों टीम्स के बीच में अगर आप बात करें क्वालिटी के बारे में कि कैसा क्या खेल रही हैं तो देखिए दोनों ही टीम्स के पास अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं, लेकिन इस समय जो प्रेस्टन नॉर्थ एंड है, उनके पास एक दो वर्ल्ड क्लास प्लेयर हैं, क्योंकि एमिल रीस जैकॉब्सन की जो मैं बात करूंगा, जिन्होंने बारह गोल तीन असिस्ट किए हैं, ये one of the players of championship माने जाते हैं। तो ये टीम इस वजह से काफ़ी फेवरेट रहेगी इस गेम में, और इस गेम में मे बी वो वन टू या मे बी ड्रॉ कर सके। अगर आप बात करें किन किन प्लेयर्स की अवेलेबिलिटी है, कौन खेल रहा है, तो हम लोग इस बारे में बात कर सकते हैं। देखिए, मिलवॉल के प्लेयर्स जो हैं, जैसे एक अच्छी बात क्या है कि जो इनके फॉरवर्ड हैं बेनिक एफोबे, वो इस गेम में मोस्ट लाइकली सही रहेंगे क्योंकि इनके बीच में फॉर्म खराब थी। लास्ट के पांच मैचेस इन्होंने तीन तीन मैचेस में गोल स्कोर किए हैं और ये अपनी टीम के काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है। मैं इस वजह से कह रहा हूँ क्योंकि इन्होंने छः गोल एक असिस्ट किया उन्नीस स्टार्ट्स में, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं ये टीम के लिए। तो देखिए, अगर फॉर्म की बात करें, मिलवॉल ने लास्ट के छः गेम्स में चार गेम हारे हैं, दो गेम जीते हैं। वहीं प्रेस्टन ने दो गेम जीते हैं, तीन गेम ड्रॉ किए और सिर्फ एक गेम हारा है। तो प्रेस्टन ने कम गेम हारे हैं, प्रेस्टन जो है कंसिस्टेंट टीम है, लेकिन क्योंकि ये होम गेम है मिलवॉल का, तो हमें लगता है कि इस गेम में fifty fifty kind of result रहेगा, लेकिन अवे टीम थोड़ी फेवरेट हो सकती है। तो देखिए, अगर हम आगे के तीन प्लेयर्स की बात करें जिनको हम सिलेक्ट कर रहे हैं और मे बी लाइनअप अनाउंस होने के बाद आपको uh, बाकी इसमें और क्लैरिटी मिले, तो हम लोग अभी जैसे मैंने जैकोबसन की बात की है, यहाँ पर इनका नाम एमिल रिल्स जैकोबसन है, तो एमिल रिल्स के नाम से इनका नाम है, इनका नाम है। इन्होंने बारह गोल तीन असिस्ट किए हैं छब्बीस स्टार्ट में, डेनमार्क इंटरनेशनल बहुत अच्छे प्लेयर हैं। वहीं पर मिलवॉल के हमने दो फॉरवर्ड लिए, एक देखिए हमने ओलिवर बुर्के लिए। देखिए आप अगर थोड़ा बहुत फुटबॉल फॉलो करते हैं और आपको अगर आपने फॉलो किया हो प्रीमियर लीग फुटबॉल भी, तो ओलिवर बुर्के का आपने नाम सुना होगा। मैं इस वजह से कह रहा हूँ क्योंकि इन्होंने वेस्ट हैम और शेफील्ड यूनाइटेड के लिए प्रीमियर लीग में भी खेला है और अभी ये ट्रांसफ़र होके मिलवॉल में आए हैं तो that's that's a loan deal ये लोन पे आए हैं शेफील्ड यूनाइटेड से। तो ये प्लेयर काफ़ी अच्छे प्लेयर है, काफ़ी दिग्गज खिलाड़ी माने जाते हैं और हमें लगता है कि इस गेम में इनका काफ़ी बड़ा प्रभाव रहेगा। मिडफील्ड की बात करो, देखिए हमने यहाँ पर प्रेस्टन के वाइटमैन को लिया है। देखिए वाइटमैन ने चौबीस स्टार्ट्स में चार गोल, तीन असिस्ट किए इनके क्रिएटिव नंबर वन खिलाड़ी माने जाते हैं, इस वजह से हमने यहाँ टीम पे लिया है। देखिए, काफ़ी लोगों ने जेड वॉलेस को लिया, लेकिन जेड वॉलेस मोस्ट लाइकली इस गेम में अवेलेबल नहीं होंगे। पर लोगों ने सिलेक्ट किया, अगर वो स्टार्ट करेंगे तो ज़रूर लेंगे, लेकिन शायद वो इंजर्ड हैं, इस वजह से नहीं होंगे। बट आप परसेंटेज देख के टीम सिलेक्ट मत कीजिए, तभी टीम इंफॉर्मेशन बहुत ज़रूरी होती है। वहीं पर प्रेस्टन के एक और प्लेयर की अगर मैं बात करूँ तो मैं बात करूँगा ब्राउन की। देखिए, एलन ब्राउन ने दो गोल, दो असिस्ट किए हैं। अच्छे प्लेयर माने जाते हैं अपनी टीम के लिए और क्योंकि ये गेम स्टार्ट भी करेंगे तो हमें लगता है कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहेंगे इस मैच में। वहीं पर हमने मलोनी को किया। देखिए, मलोनी के साथ कुछ स्टैट्स बहुत अच्छे हैं। मलोनी ने एक गोल, दो असिस्ट ही किए हैं, लेकिन अगर आप इनके शॉर्ट क्रिएटिंग एक्शंस की बात करें, देखिए इन्होंने एक सौ उनतालीस, वन थर्टी नाइन क्रॉसेस किए हैं, जो कि बहुत हाई नंबर है। चौबीस इंटरसेप्शंस किए, इक्कीस टैकल्स किए, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट खिलाड़ी बनते हैं टीम के लिए। वहीं पर शई ओजो, जो लिवरपूल के एक्स प्लेयर थे, उनको भी बहुत लोगों ने लिया, लेकिन हमें लगता नहीं कि वो इस गेम में अवेलेबल होंगे, इस वजह से हमने इनको सिलेक्ट नहीं किया है। और डिफेंडर्स में देखिए हमने मिलवॉल के तीन प्लेयर्स को किया है, क्योंकि होम टीम है, शायद कोई क्लीन शीट आ भी सकती है, तो हमने यहाँ पर कूपर को लिया है। और अगर आप कूपर की बात करें as a player Jake Cooper की, तो इन्होंने इकतीस इंटरसेप्शन सोलह टैकल किए हैं, जो कि बहुत अच्छा स्टैट्स है, लेकिन इनका जो और स्टैट है दो गोल्स करने का, वो भी काफ़ी काबिल तारीफ है। वहीं पर वॉलेस की मैं बात करूं और मरे वॉलेस ने दो गोल एक असिस्ट किए। देखिए डिफेंसिवली ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं मिलवॉल के, क्योंकि आप अगर इनके बाकी स्टैट्स भी देखें तो इन्होंने पच्चीस इंटरसेप्शन उनतीस टैकल उनतीस टैकल अपनी टीम के सेकंड हाईएस्ट हैं। इनके बाद जॉर्ज सेविल ने किए हैं जो हाईएस्ट टैकल्स हैं, तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्लेयर है। वहीं पर एक और ex Liverpool player Sepp van Berg जो हैं, वो भी प्रेस्टन के लिए खेलते हैं, वो भी डिफेंस का हिस्सा होंगे। इन्होंने एक गोल किया छब्बीस स्टार्ट्स में, बड़े ही उम्दा खिलाड़ी हैं, बहुत प्रॉमिसिंग है और इनको हमने इस वजह से सिलेक्ट किया क्योंकि इनके ओवरऑल 50 इंटरसेप्शन जो कि हाईएस्ट है टीम के लिए और 41 टैकल जो कि वो भी हाईएस्ट है। ये बड़े इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं एज ए डिफेंडर, इनको ज़रूर लीजिए। वहीं पर हमने एक डिफरेंशियल पिक लिया है मिलवॉल के लिए, वो है मैकनामरा। मैकनामरा को हमने इसलिए लिया क्योंकि इन्होंने अड़तीस क्रॉस किए हैं, अट्ठारह इंटरसेप्शंस किए हैं और तेईस टैकल्स किए, जो कि एक बहुत हाई नंबर है। कीपर हमने प्रेस्टन के लिए हैं because हमें लगता है कि होम टीम ज़्यादा अटैक करेगी। तो ये टीम अभी हमने सेलेक्ट किया है, छः पाँच हमने लिया है मिलवॉल के खाते में, लेकिन इस मैच में कुछ भी हो सकता है। हालाँकि हमें लगता है कि शायद प्रेस्टन भी गेम जीत सकता है। तो ये मद्देनज़र रखते हुए हमने ये टीम ली है। इस टीम में कुछ चेंजेस हो सकते हैं लाइनअप्स अनाउंस होने के बाद। हम आपसे आग्रह करेंगे कि लाइनअप्स अनाउंस होने के बाद ही अपनी टीम बनाइए और अपनी टीम उस हिसाब से बनाइए जहां आपको लगता है कि आपको उसमें सक्सेस मिल सकती है। हमारे हिसाब से इस गेम में कुछ भी हो सकता है। तो thank you so much and best wishes.